नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों, पूरी तरीके से अगर आप मार्केट देखेंगे तो मार्केट यहाँ पे वेट कर रहा है एक पर्टिकुलर अपडेट का, जो रात के देखिएगा एक बजे बारह बजे के आसपास आपको देखने को मिलेगी। और इसके अनुसार आपको देखना क्या है, दो इंडिकेटर बताऊंगा इस वीडियो के माध्यम से, जिसके हिसाब से 10 बजे के बाद मार्केट रिएक्ट करेगा। टोटल रिएक्शन आपको इस बेसिस पे ही देखने को मिलेगा, टोटल रिएक्शन आपको इस बेसिस पे देखने को मिलेगा। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि यहां पे पूरा का पूरा मार्केट आज देखिएगा बहुत सारे लोगों ने जिन्होंने स्टार्टिंग में ट्रेड करा होगा और उसके बाद ऐप बंद कर दिया होगा, वेल एंड गुड है। लेकिन जिन्होंने स्टार्टिंग में ट्रेड करके करा नहीं होगा और उन्होंने पूरा दिन ट्रेड करा होगा, पूरे दिन बैंक निफ्टी में देखिएगा कुछ ना कुछ करते रहे होंगे, तो उनके हैवी लॉस हुए होंगे या फिर देखिएगा ओवर ट्रेडिंग के कारण लॉसेस हुए होंगे। तो इसीलिए कह रहे हैं कि कल जो भी अभी आउटकम आएगा, जो भी रात में आउटकम आएगा, उसमें आपको देखना क्या है, उसके हिसाब से रिएक्ट कैसे करना, सब बताएंगे इस वीडियो में। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। फेड की मीटिंग ऑलरेडी कल से स्टार्ट हो चुकी है, आज भी क्लियर पॉइंट ऑफ व्यू नहीं है, मार्केट अभी भी नर्वस है, फेड की मीटिंग को लेकर नर्वस है, चूंकि एफओएमसी में ये माना जा रहा है कि अभी भी डेटा के हिसाब से ही वर्क होगा। अब यहां पे एक सरप्राइज आने के चांसेस 20% हैं, जिस कारण से कल मार्केट भाग सकता है। 20% जहां पे मार्केट खुलेगा हो सकता है भाग जाए वहां से। तो 20% चांसेस क्या है मैं आपको बताता हूं। तो सबसे पहले पावेल देखिएगा, आपको पता है रेट को तो कोई भी चेंजेस नहीं करेंगे, रेट से कोई भी छेड़छाड़ नहीं करेंगे, रेट सेम आपको देखने को मिलेंगे, कोई भी कट देखने को नहीं मिलेगा, आपको ये पता है। तो यहां पे पूरा मार्केट वेट कर रहा है, चलो इस बार कट नहीं समझ में आता है, कोई कट नहीं देना चाहिए, बिल्कुल समझ में आता है। लेकिन मार्केट ये सिग्नल का वेट कर रहा है कि क्या आप पूरी तरीके से 100% श्योरिटी दे रहे हो, 100% श्योरिटी चाहता है पूरा का पूरा बाजार, जितने भी कॉर्पोरेट्स हैं यूएस के या फिर जितने भी अदर सेंट्रल बैंक हैं, वो पूरा का पूरा श्योरिटी चाहते हैं कि जून में रेट कट होगा। क्योंकि आपको पता है जून में अगर रेट कट का सिग्नल अगर यहां पे पावेल साहब दे देते हैं तो ये बहुत बड़ी पॉजिटिव अपडेट होगी, बहुत बड़ी पॉजिटिव अपडेट होगी और मार्केट इस पे फुल रिएक्शन देगा, फुल तेजी से रिएक्शन देगा, मार्केट तेजी से देखेगा, आपको कल भागते हुए देखने को मिलेगा। ये 20% चांसेस हैं। केवल आपको वेट क्या करना है कि रेट कट बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं, कि जून में वी आर प्लानिंग प्रोबेबिलिटी, कुछ भी ऐसा वो बोलते हैं कि जून तक हम कट करेंगे ही करेंगे, तो इस बेसिस पे मार्केट पॉजिटिव रिएक्शन देगा। तो इसलिए आप पूरी तरीके से रेडी रहिएगा कि central bank, US central bank is likely to leave the benchmark देखेगा, यहाँ पे अनचेंज रखेगा, रेट कट नहीं करेगा। वहां पे सारी चीजें आपको वैसे के वैसे देखने को मिलेंगी 20 मार्च को। लेकिन यहाँ पे जो चेंजेस होंगे 21 मार्च को, केवल एक चीज का वेट किया जा रहा है कि कोई हॉकिश कमेंट्री ना आए। साथ में अगर ये छोटा सा छोटा सा देखिएगा एक रिएक्शन ये दे दें कि यहाँ पे जो 23 साल के पीक पर बैठे हुए हैं, 23 साल के पीक पर बैठे हुए हैं इंटरेस्ट रेट कट को लेकर, अगर वहां पे कहीं से भी कोई रिलैक्सेशन की अपडेट आ जाए, कोई छोटे मोटे रिलैक्सेशन की अपडेट आ जाए, तो आप समझ सकते हैं कि ये बहुत पॉजिटिव अपडेट होगी पूरे के पूरे बाजार के लिए। तो आप समझ सकते हैं कि आपको एक एक चीज देखनी है। जब देखिएगा फेड की मीटिंग हो जाने के बाद आधे घंटे बाद एटलीस्ट आपको आधे घंटे से 45 मिनट के बाद आपको टोटल रिएक्शन देखने को मिलेगा कि फेड ने बोला क्या है, फिर एक्सपर्ट उसे समझाते हैं, फिर उसके बेसिस पे मार्केट रिएक्ट करता है। तो एटलीस्ट आप देखोगे मॉर्निंग में मेन रिएक्शन आपको देखने को मिलेगा। तो इसके लिए आपको कुछ भी अगर समझ में नहीं आ रहा है तो ये जब मीटिंग हो जाएगी, प्रेस कॉन्फ्रेंस हो जाती है, जो कि आपको पता है कि गवर्नर साहब हमारे भी देखिएगा जब 10 बजे से बोलते हैं तो थोड़ा सा बोलते हैं 45 मिनट, उसके बाद शांत हो जाते हैं, फिर वो पूरी देखिएगा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी ब्रीफिंग करते हैं। तो ऐसे ही पावेल साहब भी करेंगे, तो वो जो अपनी ब्रीफिंग करेंगे पॉलिसी के स्टैंड को कि आगे वो कहाँ देख रहे हैं पॉलिसी का स्टैंड, तो आपको केवल देखना है डॉलर इंडेक्स। अगर डॉलर इंडेक्स बहुत तेजी से ऊपर भाग रहा है तो इसका मतलब ये पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ेगा मार्केट पे, यानी कि रेट कट होने वाले हैं। और अगर बॉन्ड मार्केट तेजी से गिर रहा है तो आप समझ लीजिएगा ये भी मार्केट के लिए पॉजिटिव अपडेट होगी और मार्केट यहाँ पे रिएक्ट करेगा। तो दोनों चीजों पे आपको फोकस करना है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much.